बरसों से पुराना बस स्थानक से लेकर तहसील मुख्य मार्ग पर अतिक्रमण कर छोटे बड़े दुकानदारों ने अतिक्रमण कर समस्या निर्माण की थी। इस मार्ग पर जगह जगह अतिक्रमण कर व्यवधान निर्माण कर आवागमन करने वाले वाहनों को भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था। वहीं इस कारण विवाद बढ़ने लगे थे। इससे लोगों को भारी समस्या का सामना भी करना पड़ रहा था।
बरसों से इस मार्ग का अतिक्रमण निकालने की स्थानीयों द्वारा मांग की जा रही थी, पर नेता और अधिकारी इस विषय के बारे में गंभीर नहीं होने से अतिक्रमण निकालने में नाकामयाब हुए थे। पर नगर पंचायत मुख्य अधिकारी अर्चना वंजारी और नगर पंचायत सदस्य ने ठराव पास कर यहां का अतिक्रमण निकालने की पहल की। वहीं अतिक्रमण निकालकर यहां पर सीमेंटेड रास्ता बढ़ाकर नाली बनाने को अनुमति दी, जिसके लिए करोड़ों रुपए की राशि आवंटित की गई थी। सभी अतिक्रमण करने वाले दुकानदारों को अतिक्रमण निकालने के लिए तीन से चार बार नोटिस दिए थे। रास्ता बनाना और नाली का काम करने के लिए टेंडर निकाला गया, वहीं वर्क ऑर्डर भी दिया गया था, पर अतिक्रमण निकालने में अनेकों बाधाएं आने से यहां का काम पिछले आठ दस महीने से रुका था, जहां जगह की गिनती का मुद्दा सुलझता नहीं था। पर मुख्य अधिकारी अर्चना वंजारी ने अतिक्रमण निकालने में आ रही समस्याएं सुलझाते हुए आखिरकार गुरुवार की सुबह भारी पुलिस बल के साथ बुलडोजर लेकर अतिक्रमण करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बुलडोजर चलाया, जहां अनेक दुकानों पर बुलडोजर चलने से अनेक छोटी बड़ी दुकानें धराशायी हो गईं। अतिक्रमण की कार्रवाई होने की भनक लगने से अनेकों दुकानदारों ने पहले से ही अपने अतिक्रमण स्वयं निकाले थे। भारी पुलिस बंदोबस्त होने से अतिक्रमण कार्रवाई में किसी प्रकार की अप्रिय घटना नहीं हुई, जहां कार्रवाई शुरू होते ही अनेक दुकानदार अपने अपने अतिक्रमण निकालने में लग गए। इसलिए प्रशासन को अतिक्रमण निकालने में किसी प्रकार की बाधाएं नहीं आने से सुचारू रूप से शहर का अतिक्रमण निकाला गया। जल्द से जल्द नाली और सीमेंटेड रास्ता बनाया जाने वाला है, जो सभी के लिए सुविधाजनक साबित होने की उम्मीद नगरवासियों द्वारा जताई जा रही है। जहां छोटे दुकानदार में इस कार्रवाई से नाराजगी दिखाई दी। तहसीलदार प्रशांत सांगड़े, नगर अध्यक्ष प्रतिभा कुंभलकर, मुख्य अधिकारी अर्चना वंजारी, पुलिस निरीक्षक हयुद नारायण यादव, नगर पंचायत कर्मचारी और बड़े पैमाने पर भारी पुलिस बंदोबस्त को लगाया गया था। यह कार्रवाई शहर के लिए आने वाले समय में बहुत उपयुक्त साबित होगी। जिस तरह शहर के दुकानदारों ने अतिक्रमण निकालने में सहयोग किया वह सराहनीय है। इसी प्रकार शहर के विकास कामों में आगे भी सहयोग मिला तो शहर साफ सुथरा सुंदर पार्श्वनी शहर दिखाई देगा।